Hello traders and welcome to the studio members. IndusInd bank को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। कल हमने अपने एक ट्रेड का वीडियो डाला था शाम को। जिस सिस्टम के अकॉर्डिंग हमने ट्रेड किया था उस सिस्टम को बखूबी कोशिश की थी कि वहाँ पर हम पॉइंट टू पॉइंट क्लियर कर दें। आज भी हम सेम सिस्टम के थ्रू एक और अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं फॉलिंग पैटर्न के अकॉर्डिंग। डे टाइम फ्रेम पर चलेंगे इंडसइंड बैंक के अंदर एंड एक एक चीज़ समझने की कोशिश करेंगे कि हायर टाइम फ्रेम पर हमने मार्किंग कैसे की, सेकंड पॉइंट मार्किंग के थ्रू प्राइस को रीड कैसे किया, third point lower time frame पर किस तरह की हमारी रीडिंग रही है, एंट्री और स्टॉप लॉस के पॉइंट्स, सारी चीज़ों को समझेंगे। उससे पहले एक बात कि वीडियो से हंड्रेड एंड वन परसेंट अगर आप वीडियो देखते हो तो इसे ज़रूर से ज़रूर कुछ ना कुछ हम कोशिश ही करते सिखाने की, और आप ज़रूर इससे कुछ ना कुछ सीखते होगे, समझते होगे और काफ़ी कुछ बेनिफिट्स आपको इससे मिलते होंगे। तो वीडियो अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, एक कमेंट कर दीजिए, और अगर चैनल पर पहली बार आप आए हो और मार्केट को लेकर के थोड़ा सा भी सीरियस हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बिकॉज लाइव मार्केट की जितनी भी ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें हो सकती हैं और जो भी बेनिफिशियल पॉइंट्स हो सकते हैं सारे के सारे हम यहाँ पर शेयर करते हैं। सो थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखिए इंडसइंड बैंक में हम लोग चलेंगे वापस से हायर टाइम फ्रेम पर। यहाँ पर ट्वेंटी थर्ड ऑफ सितंबर की कैंडल देखिए आप। एक्चुअली इनको क्यों देखना है, वॉल्यूम्स को अभी हम ऑफ नहीं कर रहे हैं, जस्ट आप रीड करने की कोशिश करो कि एक ये हाई है। अगर हम इस कैंडल को इंपॉर्टेंट मानते हैं तो यहाँ से हम प्राइस को कैसे रीड करेंगे, because volumes and falling pattern के अकॉर्डिंग क्या होता है कि तीन कैंडल्स लगातार आपकी गिरते हुए क्रम में होंगी, प्राइस गिरते हुए क्रम में भी हो सकता है और अप साइड के जाते हुए क्रम में भी हो सकता है। एक बार इसका एक शॉर्ट रिव्यू हम आपको दे देते हैं, बिकॉज फॉलिंग पैटर्न को लेकर के जो मेन वीडियो उसके अंदर एक एक चीज़ हमने बताई है, आप entry, stop loss, target, day time frame की रीडिंग, एक एक चीज़ हमने बताई हुई है। उस वीडियो का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में रख देंगे, वहाँ से क्लिक करके आप उसको देखिएगा, बहुत कुछ समझ में आ जाएगा। एक शॉर्ट ओवरव्यू हम आपको दे देते हैं कि जैसे तीन कैंडल्स हम लोग देखते हैं कि लगातार गिरते हुए क्रम में होनी चाहिए, इस तरह से वॉल्यूम्स हमारी गिरते हुए क्रम में होंगी, चाहे वो बुलिश हो चाहे बेरिश। इसके अलावा जो प्राइस की कैंडल्स बनती हैं ये हमारी अप साइड जाते हुए भी हो सकती हैं और गिरते हुए क्रम में भी हो सकती हैं। कुछ ये कंडीशंस हैं जो कि हमें फिलअप करनी होती है जब हम ट्रेड एग्जीक्यूट करना चाहते हैं इस पैटर्न के अकॉर्डिंग। तो वापस देखिए, हमने यहाँ पर जो मार्किंग की है ट्वेंटी थर्ड ऑफ सितंबर की कैंडल का जस्ट हमने हाई मार्क किया बिकॉज ये मेरी इंपॉर्टेंट कैंडल है। अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि प्राइस इस रेंज को बार बार रिजेक्ट कर रही थी। देखिए यहाँ से भी रिजेक्ट हुआ, प्राइस अप साइड की तरफ गया और फिर से नीचे की तरफ गिर गया। बट ये वाली जो कैंडल बनी इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा volume आई थी और वो volume कहाँ पर आई है, हमारे लेवल के पास में। एक्चुअली ये लेवल हमारा रेजिस्टेंस लेवल है, प्राइस बार बार उस रेंज तक जा करके नीचे की तरफ गिर रहा है। इस वाली कैंडल को हम खास क्यों मान रहे हैं, क्योंकि इस कैंडल ने मदर कैंडल का शेप लिया हुआ है और इस मदर कैंडल का ब्रेकआउट कल के दिन मार्केट ने अप साइड की तरफ कर दिया। क्लियर। अब क्योंकि ये मदर कैंडल का भी ब्रेकआउट कर रही है, प्लस हमारी जो इंपॉर्टेंट कैंडल है इस कैंडल के ऊपर भी जाकर के कल के दिन मार्केट ने क्लोजिंग कर दी।
इस वजह से हमने इसको आज के दिन सेलेक्ट किया because day time frame पर भी हमको लेवल्स मिल रहे हैं और आज इसके अंदर इवेंट हुआ है। दैट्स वाई हमने इंडसइंड बैंक को ट्रेड किया और यही रीज़न है कि इस लेवल से ही हमने ट्रेड किया इसको। तो ये तो हुई पहली चीज़ कि हमने लेवल्स को किस तरह से निकाला। अब ज़रा यहाँ पर आप प्राइस को रीड करिए। अगर हम इस वाली कैंडल को, इस ग्रीन वाली कैंडल को, अच्छा अब इस ग्रीन वाली कैंडल को ही क्यों, क्योंकि यही वो एक पहली कैंडल थी जिसने हमारी कैंडल के ऊपर जाकर के क्लोजिंग कर दी थी। क्लियर है? इसके बाद में फिर प्राइस ने इस ग्रीन वाली कैंडल के हाई की तरफ जाने की कोशिश की, बट प्राइस वहां से मेरा नीचे की तरफ गिर गया था। मतलब कि ये वाली जो ग्रीन कैंडल ये एक रेजिस्टेंस की तरह रिएक्ट कर रही है और इस रेजिस्टेंस ने ही हमारा ये वाला लो लगाया, हाई से एक ही लो हमने मार्क कर दिया। अब देखिए छोटी छोटी प्राइस एनालिसिस होती हैं। अब ये जो ग्रीन वाली कैंडल आप देख रहे हो, इस कैंडल ने हमारी एक कैंडल को ब्रेक करने की कोशिश की थी, विच इज़ दिस वन. इस वाली कैंडल को डाउन साइड की तरफ गिराने की कोशिश की, बट प्राइस अगेन हमारे इस ब्लैक वाली कैंडल के अंदर चला गया और इस ब्लैक वाली कैंडल की रेंज के अंदर जाकर के ये ट्रेड कर रहा है। अब अगर प्राइस हमारा वीक है तो इस ब्लैक वाली कैंडल को नीचे की तरफ ब्रेक कर दे और अगर ये स्ट्रांग है तो इस वाली रेंज के ऊपर में जाकर के ट्रेड कर दे। देखिए चार दिन तक प्राइस हमारा उस रेंज के अंदर ही रुका हुआ है और वॉल्यूम्स आर इंक्रीजिंग. मतलब देखिए यहाँ पर भी volume ज़्यादा, यहाँ पर भी ज़्यादा, यहाँ पर भी ज़्यादा, यहाँ पर भी ज़्यादा। शायद ये छोटी छोटी वॉल्यूम्स की कैंडल है जिस वजह से आपको दिख ना रहा हो। तो यहाँ पर आप क्लिक करने की कोशिश करिए, इस जगह पर वॉल्यूम्स शो होंगे। थर्टीन्थ ऑफ अक्टूबर की volume 1.98, फोर्टीन्थ अक्टूबर 2.91 ज़्यादा है और 2.9 से 17 में आ गए हैं 3.42 और इसके बाद में देखिए 3.45। कंसिस्टेंट वे में वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रहे हैं और इसने हमारी रेंज को अपसाइड की तरफ ब्रेक करके क्लोज कर दिया। मतलब कि मेरे पास एक लेवल भी निकला है और एक लॉजिक भी, एक ठीक ठाक लॉजिक हमारे पास है कि क्यों हम 1215 और 1213 के पास इसको ट्रेड एग्जीक्यूट करना चाहते हैं। वापस अब हम चले आते हैं लोअर टाइम फ्रेम पर। अब हमें चाहिए कंफर्मेशन। अब यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि प्राइस ने कई बार लाइक के मॉर्निंग में हमारे इस लेवल को ब्रेकआउट किया और ये अपसाइड की तरफ चला गया। वापस से जब प्राइस हमारा नीचे की तरफ यहाँ पर आया है तब इसके अंदर हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। आप देखोगे निफ्टी को तो निफ्टी ने क्या किया था पहली बार में कि अपसाइड की तरफ एक स्विंग बनाया, नीचे की तरफ गिरा, फिर से एक स्विंग बनाया, फिर नीचे की दिशा में गिरा, एक हाई और फिर से प्राइस हमारा सपोर्ट पर आया। क्योंकि निफ्टी भी इसी समय मेरा सपोर्ट पर आया और जैसे ही हमने निफ्टी को देखा कि इसने अपने सपोर्ट को ब्रेक करते हुए, सपोर्ट को प्रोटेक्ट करते हुए अप साइड का मूव शो किया है और उसी समय हमने देखा कि इंडसइंड बैंक भी हमको हमारे लेवल पर मिल रहा है, जिस वजह से हम इसके अंदर ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो सिंपली सबसे पहली जो कैंडल हमने उठाई है बारह सौ अठारह रुपये पर हमने इसका अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। सो जब आप देखोगे तो ये वाली एक ब्लैक कैंडल आपको दिखेगी बारह सौ सत्रह रुपये बीस पैसे पर, और यहाँ पर जो ट्रेड हमने अपना एग्जीक्यूट किया है 620 क्वांटिटीज़ हैं बारह सौ अठारह रुपये पर। बारह सौ अठारह रुपये पर हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया। स्टॉप लॉस जिसका लगाया बारह सौ बारह रुपये पच्चीस पैसे का मेरा स्टॉप लॉस है।
एंड का जो अपना प्रॉफिट है, प्रॉफिट तीन हज़ार पाँच सौ छः सौ बीस क्वान्टिटी, बारह सौ अठारह रुपये पर ट्रेड एग्जीक्यूट है एंड तीन हज़ार चार सौ रुपये के आसपास का हमारा प्रॉफिट इसके अंदर चल रहा है। अब देखिए वापस यहाँ पर आएंगे, इस एक कैंडल को भी हमने बता दिया कि प्राइस जब इस वाली रेंज के ऊपर निकला तब हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया अपना। स्टॉप लॉस के लिए बेसिकली हमने इस वाली ग्रीन और स्टॉप लॉस के लिए हमने इस रेड वाली कैंडल का जस्ट लो ले लिया है बारह सौ बारह रुपये पच्चीस पैसे का, क्योंकि उस वक्त का जो हमारा लो था वो यही एरिया था। सो ये पूरी एनालिसिस है हमारी। सो ये पूरी ओवरऑल एनालिसिस है हमारी। अगर इंडसइंड बैंक को आज अपसाइड की तरफ का मूव दिखाना है तो ये नीचे की तरफ नहीं गिरेगा। बहुत ज़्यादा हद तक हो सकता है कि अगर स्टॉप लॉस जाना तो चला जाए, क्योंकि स्टॉप लॉस अगर हम डे लो के नीचे लगाते हैं तो काफ़ी बड़ा हो जाता है, जिस वजह से डे लो का स्टॉप लॉस हमने प्रीफर नहीं किया। एग्जैक्ट जो स्विंग बन रहा था वहाँ तक का हमने अपना स्टॉप लॉस ले लिया। अब यहाँ पर प्राइस ने क्या किया, हमारा C H O C H अक्सर आप देखते हो कि हम यूज़ करते हैं चेंज ऑफ कैरेक्टर, तो प्राइस ने एक लो लगाया, लो के बाद में मतलब मार्केट ने यहाँ पर आकर के अपना कैरेक्टर चेंज किया और अपसाइड के ऊपर जाकर के क्लोजिंग कर दी। और यहाँ से हम देख रहे हैं कि हमारी जो इंपॉर्टेंट कैंडल है इसके भी ऊपर जाकर के प्राइस क्लोजिंग कर रहा है। सो इस वजह से हमने यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया और निफ्टी पर हमने किस तरह से अपने कंफर्मेशंस लिए ये भी हमने आपको शो कर दिया। सत्रह हज़ार पाँच सौ एक लेवल है, अपना इंपॉर्टेंट लेवल है, जिस वजह से और आज के लिए भी अगर कैंडलस्टिक्स को देखें अब क्योंकि निफ्टी के अंदर भी वॉल्यूम्स शो हो रहे हैं तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हमें सपोर्ट <laughs> देखने को मिल जाता है, तो इससे भी हमें काफ़ी सारी कन्फर्मेशंस मिलती हैं। सो इंडसइंड बैंक का ट्रेड है, चल रहा है अपना। एंड इसके अंदर जो हम टारगेट्स अपने लगाना चाहते हैं डे टाइम फ्रेम पर जो कैंडल हमने मार्क की थी अपनी, ये ब्लैक वाली कैंडल, ये हमारा आज का इंट्राडे का टारगेट पॉइंट होगा कि यहाँ पर अपने टारगेट्स हम बुक करना चाहेंगे। सो अगर प्राइस वहाँ तक जाता है तो एक ठीक ठाक एक डिसेंट सा प्रॉफिट हमें देखने को मिल जाएगा। यही अपना एक रेजिस्टेंस का एरिया है। सो इस रेजिस्टेंस के पास से जैसे ही प्राइस पहुंचेगा हम यहाँ से देखेंगे, थोड़ा बहुत जो भी प्रॉफिट होगा हम ले करके बाहर निकलने की कोशिश करेंगे। सो ओवरऑल पाँच हज़ार दो सौ रुपये के आसपास का प्रॉफिट हमारा चल रहा है, तीन सौ हो चुका है, पाँच हज़ार पाँच सौ। ये सारी चीज़ें धीरे धीरे करके जब आप प्रैक्टिस करते रहोगे ना तो समझ में आने लगती हैं। अब यहाँ पर हम एक एक चीज़ जो आपको बताते हैं सब कुछ लाइव मार्केट से डिराइव हुआ होता है। ये नहीं है कि सिर्फ हम आपको बातें कर रहे हैं बिना सीपैर की बातें, बस थियोरेटिकल नॉलेज थियोरेटिकल नॉलेज हम सिर्फ देते चले जा रहे हैं। ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, क्या लॉजिक है, प्रॉफिट चल रहे हैं, लॉस चल रहा है, जो भी हो रहा है सब कुछ आपके सामने होता है। एक एक चीज़ जो हम आपको यहाँ पर दिखाने की कोशिश करते हैं, जो आप सीखते हो, सब कुछ लाइव मार्केट में आपको वर्क होता हुआ नजर आएगा। फ्री में भी जो जो चीज़ें हम आपको दे रहे हैं, लाइक आज की स्ट्रेटजी, आज जैसे हमने स्टॉक को ट्रेड किया फ्री में है, आप जाओगे उस वीडियो पर आपको एक एक चीज़ समझ में आ जाएगी। क्लास में भी जो पॉइंट्स हम बताते हैं कई बार आप लोगों के साथ हम शेयर कर चुके हैं कि धीरे धीरे करके हम कोशिश करते हैं उसको और इम्प्लीमेंट करें। आज से एक या डेढ़ साल पहले जो चीज़ें हम समझाया करते थे क्लास के अंदर उसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की, कई सारे टॉपिक्स उसके अंदर से हटा दिए, कई सारे टॉपिक उसके अंदर और हमने नए ऐड किए हैं, जिससे कि जब आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो तो एक कॉन्फिडेंस के साथ आप बैठे रहो। कम से कम ऐसा ना हो कि जब आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो तो दो तीन सौ का प्रॉफिट लेकर के चुपचाप बाहर, और जब लॉस चल रहा है तो पंद्रह सौ, दो हज़ार, ढाई हज़ार, तीन हज़ार रुपये का लॉस चल रहा है। नहीं, यहाँ पर साइकोलॉजी वर्क करती है। तो इस तरह से जब आप प्रैक्टिस करते हो या जो हम एक्सरसाइज करवाते हो उन एक्सरसाइजेस के थ्रू जब आप निकलते हो और उसके बाद में ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो तो बहुत सारा बेनिफिट आपको देखने को मिलेगा।
सो थैंक्स एंड ट्रेड हमारा चल रहा है, जो भी थोड़ा बहुत प्रॉफिट होगा, क्योंकि अब देखिए टाइम तो काफ़ी सारा हो चुका है, प्राइस अपने स्विंग्स को भी लगातार ब्रेक करने की कोशिश कर रही है। यहाँ से देखिए मूव आपको यहाँ से देखने को मिल जाएगा। प्राइस अगर इस वाले हाई को ब्रेक कर देता है तो और अच्छा मूव मिलेगा। तो देखिए फर्स्ट रेजिस्टेंस ये हो जाएगा मेरा, सेकेंड रेजिस्टेंस जो बनेगा हमारा अप साइड की तरफ ये, और थर्ड रेजिस्टेंस पॉइंट ये। तो ब्रेकआउट करना चाहिए इसको, है ना, यहाँ से ब्रेकआउट कर दे फिर से ये टारगेट्स। तो ठीक है, जो भी छोटा मोटा प्रॉफिट होगा वो भी यहाँ से लेकर के हम लोग निकलने की कोशिश करेंगे। सो 4200 एंड 500 के आसपास का प्रॉफिट हमारा चल रहा है, 526, 200। ओके, बड़ा मूव होता है या फिर हम इसके अंदर से एग्जिट करते हैं तो आपको इन्फॉर्म।
तो
एंड अब बाहर निकलने का टाइम हो चुका है बिकॉज तीन बजकर पंद्रह मिनट हो चुके हैं। ये तीन दस की कैंडल है जिसके कंप्लीट होने में one minute and twenty four second बचे हुए हैं। इस वक्त हम पूरी तरह से कॉस्ट कॉस्ट पर है, ninety three rupees three hundred rupees का लगभग लॉस। अब यहाँ से बाहर निकलते हैं हम लोग। सो सबसे पहले तो जो हमारी स्टॉप लॉस ऑर्डर इसको कैंसिल करते हैं। स्टॉप लॉस कैंसिल है और मॉर्निंग में सीएनसी ऑर्डर हमने एक लगा दिया था जिस वजह से ऑर्डर रिजेक्ट हो गया था छः सौ अट्ठाईस क्वान्टिटीज़। अकाउंट की कैपेसिटी से बाहर का ट्रेड था। <laughs> कैश एंड कैरी में छः सौ अट्ठाईस क्वान्टिटीज़ उठाई थी हमने। सो छः सौ बीस क्वान्टिटीज़ ये ऑर्डर हमने अपना कैंसिल कर दिया स्टॉप लॉस का। पोजीशंस हमारी जो चल रही है नौ सौ इकसठ रुपये हम लॉस में बैठे हुए हैं, सात सौ काट देते हैं, हम यहाँ से निकल जाते हैं सीधे। स्क्वायर ऑफ एन एस सी बारह सत्रह बीस चल रहा है, बारह सत्रह पैंतालीस, बारह सत्रह पैंतालीस, अब कितना हो गया, बारह सत्रह तीस, बारह सत्रह साठ, बारह सत्रह पचपन, बारह सौ सत्रह रुपये साठ पैसे, बारह सौ सत्रह रुपये साठ पैसे पर यहाँ से हम बाहर निकल चुके हैं। एंड बारह बारह सौ सत्रह रुपये साठ पैसे, ये देखिए यहाँ पर अपना पूरा का पूरा ऑर्डर जो लगाया था हमने वो एग्जीक्यूट हो चुका है। छः सौ बीस क्वान्टिटीज़ पूरी निकल गई हैं। एंड ओवरऑल जो हमारा आज का प्रॉफिट, प्रॉफिट नहीं बोलेंगे लॉस ही है एक तरह से, because two forty eight rupees का लॉस है और थ्री हंड्रेड रुपीज़ आप ब्रोकरेज मान के चल सकते हो, तो करीब पाँच सौ छः सौ रुपये के आसपास का ओवरऑल हमारा आज के trading सेशन का लॉस ही है। कोई बात नहीं है, ऐसी भी मार्केट आएंगी जब हम लोग कॉस्ट कॉस्ट निकलेंगे, जब हम लोग प्रॉफिट में निकलेंगे या जब हम लोग लॉस में निकलेंगे। अपना सिस्टम चेंज नहीं कर देना है कि दो दिन लॉस हो गया, अरे अब हम क्या करें, हमारे पास तो कोई सिस्टम ही नहीं है, ऐसा नहीं होगा। हो सकता है एक ही सिस्टम के अकॉर्डिंग आपको चार दिन पाँच दिन लगातार लॉस हो, तो यहाँ पर सिस्टम की गलती नहीं है। कई बार मार्केट ही वैसी होती है, तो मार्केट को भी एक्सेप्ट करना हमें सीखना चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि किसी भी तरह की मार्केट चल रही हो और हमारा सिस्टम हमेशा हमको पास ही करता हो, हमेशा आपके ट्रेड्स प्रॉफिट्स में ही निकलते हो। नहीं, आपका सिस्टम फिक्स होना चाहिए, मार्केट थोड़ी ना फिक्स है। मार्केट तो किसी भी तरह का मूव दिखाएगी, जिस दिन आपको लॉस होगा उस दिन हो सकता है किसी और को प्रॉफिट हो, उस दिन उसका सिस्टम काम किया, आपका काम नहीं किया। तो मार्केट भी जिस तरह का मूव करती है उसे भी हमें एक्सेप्ट करना आना चाहिए। ऐसा नहीं कि आज मेरा सिस्टम काम ही नहीं किया मतलब कि मेरे सिस्टम खराब, नहीं, मार्केट ने उस दिन आपके सिस्टम को रिस्पेक्ट नहीं की, जाने दीजिए, कल के दिन देखेंगे हम लोग, कोई बात नहीं, हमको प्रॉफिट हो रहा है, हमको आज लॉस हो गया तो कोई बड़ी बात नहीं है, हम कल के दिन अपना सारा का सारा लॉस रिकवर करेंगे। अगर हमें एक सही अपॉर्चुनिटी मिली तो हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे, और अगर सही अपॉर्चुनिटी नहीं मिली तो उस अपॉर्चुनिटी का वेट करेंगे। आई होप कि वीडियो से ज़रूर आपको कुछ ना कुछ नॉलेज मिली होगी। Thanks and we will meet again.